उत्तर भारत में हो रही बर्फबारी के चलते शीतलहर का असर राजस्थान के लगभग सभी जिलों में देखने को मिल रहा है। वहीं कोटा में भी स्टेशन क्षेत्र में पारा ज़ीरो डिग्री पर पहुँच गया। लोग सुबह से ही अलाव जलाकर बैठे हुए हैं, घरों के बाहर नहीं निकल रहे हैं। शीतलहर का प्रकोप इस कदर है कि धुंध में कुछ दिखाई नहीं दे रहा। गाड़ियाँ रेंग रेंग कर चल रही हैं। पटरी पहाड़ क्षेत्र में हालात और भी विकट देखने को मिल रहे हैं। जहां सुबह 10 बजे तक गाड़ियां चलना मुश्किल हो रहा है, वहीं लोगों की कपकपी छूट रही है। मौसम विभाग के अनुसार ये सर्दी अभी कुछ दिनों और लगातार जारी रहने का अनुमान जताया जा रहा है। छोटे बच्चे व अन्य गंभीर बीमारी वाले भी सर्दी से बचे, ऐसी सलाह दी जा रही है। वहीं कुछ लोग इस सर्दी का भी मजा ले रहे हैं और गर्म पकौड़ी कचौरी का आनंद ले रहे हैं।